हेलो गाइस तो 28 अप्रैल को WBJEE 2024 exam होने वाला है एंड उसमें जो आप लोग को OMR sheet मिलेगा mathematics physics chemistry and booklet जिसमें आप लोग का क्वेश्चंस लिखा रहेगा। तो ये सब क्वेश्चन को कैसे आप लोग अटेंड करोगे OMR sheet में, OMR sheet को कैसे फिलअप करोगे प्रॉपर वाइज एंड थोड़ा ट्रिक्स मैं बताऊंगा इस वीडियो में ताकि आप लोगों को हेल्प मिल जाए। सो, बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है, तो वीडियो को लास्ट तक देखो बिना स्किप करके। उससे पहले बता देता हूँ, लास्ट वीडियो में हम लोग admit card के ऊपर बात किया था, जिसमें मैंने बताया था कि एग्जाम हॉल्स में एंटर होने से पहले आपके साथ क्या-क्या हो सकता है, क्या-क्या चीज़ों को आपको ध्यान में रखना, क्या-क्या चीज़ को ले जाना पड़ेगा, क्या-क्या चीज़ आपको एग्जाम हॉल में अलाउड नहीं करेगा, सब कुछ मैंने बता दिया था। उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जाके आप लोग देख लेना। आज हम लोग बात करेंगे एग्जाम हॉल में एंटर करने के बाद जब आप लोग एग्जाम हॉल में बैठोगे तब आपको एक OMR sheet and booklet, ये जो क्वेश्चन सीट है ये आपको दिया जाएगा। इसके अंदर आपका OMR sheet रहेगा। तो OMR पहले आपको दिया जाएगा एंड उस OMR को पहले आपको फिलअप करना होगा। और बुकलेट जो होगा यानी जिसमें आपका क्वेश्चन सीट होगा, ये आपका पूरा स्टिकर देके एकदम बंद रहेगा। उसके जो टाइम होगा उसी टाइम में आप लोग ये ओपन कर सकते हो, उससे पहले नहीं, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये आप लोग पहले चेक कर लेना है, आपका जो इसमें बुकलेट नंबर लिखा रहेगा, ठीक है, इधर ये बुकलेट नंबर आपका जो OMR sheet है उससे मैच हो रहा है कि नहीं, ये वाला आप लोगों को बुकलेट नंबर होगा, ये ये नंबर और इसमें जो क्वेश्चन में जो बुकलेट नंबर रहेगा इधर, ये मैच हो रहा कि नहीं वो पहले आपको देख लेना है। अगर मैच नहीं हो पाता तो आपको क्या करना होगा, उसको वापस करके नया OMR sheet आपको लेना पड़ेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल ये तो आपको देखना होगा। सो, कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है, चलो वो देख लेते पहले। तो फर्स्ट इसमें बोला गया है इस OMR sheet में कोई भी एक्स्ट्रा दाग ऐसे ऐसे नहीं होना चाहिए, तो आप लोगों का ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। सेकंड लिखा गया है, तो व्हाइट मार्क जब यूज करोगे ना तो बहुत ही अच्छे से यूज करना ताकि इसमें थोड़ा जो डीप ना लगे, ओके, एकदम हल्के के ऊपर आपको देना होगा, तो इसीलिए बोला गया है डैमेज नहीं होना चाहिए, ठीक है। लास्ट बताया गया है कि ये जो OMR sheet मिलेगा इसके बैक साइड में आपका कोई रोल या नंबर या नेम कुछ भी लिखा नहीं रहना चाहिए, ठीक है। एंड उसमें बताया गया है कि ये जो एग्जैक्ट करेक्ट मेथड है वो है ये वाला, ठीक है, ये करेक्ट मेथड है, यहाँ से आपको देना होगा। तो फर्स्ट आपको क्वेश्चन बुकलेट नंबर इधर से मिल जाएगा two zero one one zero four seven eight double two. लिखने के बाद आप लोग क्या करोगे, टू के नीचे पहले आपको थोड़ा सा डॉट देना है, ऐसे डॉट, ठीक है, ये छोटा सा आपको डॉट देना है। डॉट देने के बाद आप लोग पूरा इसको फिलअप कर देना अच्छे से, ओके। और जो बॉल पेन आप लोग को मिलेगा उधर से आप लोग को मिल जाएगा, बोर्ड की तरफ से दिया जाएगा और उसी से आपको लिखना होगा, ओके। जीरो के नीचे जीरो, वन के नीचे वन, जीरो के नीचे जीरो, सेवन के नीचे सेवन, फोर के नीचे फोर, एट के नीचे एट, टू के नीचे टू, टू के नीचे, ये पूरा आपको गोल गोल करके रखना होगा, ऐसे ऐसे पूरा फिलअप करना होगा। देखना है कि ये थोड़ा इधर उधर नहीं जाना चाहिए और पूरा ये जो गोल है पूरा फिलअप होना चाहिए, ठीक है, ऐसा आपको फिलअप करना होगा। देन आपको admit card मिलेगा, तो admit card में आपका रोल नंबर लिखा होगा, देखो ये रहा रोल नंबर, तो इसी रोल नंबर को आपको इधर लिखना होगा, ठीक है, इधर तो लिख दिए और वही सेम आपको गोल गोल देना पड़ेगा। और क्वेश्चन बुकलेट सीरीज, ये आपका ए बी सी डी होता है, ए बी सी डी होता है। तो बुकलेट नंबर पे आपको इधर ए बड़ा करके ए या फिर बी ये शो करेगा, ठीक है। तो अगर अब आपका इधर ए शो कर रहा है तो आपका जो बुकलेट सीरीज है वो ए में आता है। तो पहले आपको क्या करना होगा, इसमें ए लिखना होगा, उसके बाद ए के इसमें डॉट पूरा इसमें ऐसे गोल गोल करके देना है, ठीक है। तो ऐसा वो करना होगा। उसके बाद नीचे आ जाओगे, नीचे आने के बाद आपका सब्जेक्ट रहेगा मैथमेटिक्स, ओके। आपका पूरा नाम लिखना होगा ब्लॉक लेटर में, यानी पूरे कैपिटल लेटर में लिखना होगा। आपका जो नेम ऑफ द सेंटर, यानी जो हाई स्कूल है, ओके, स्कूल का नाम, जैसे कि इस admit card में लिखा है देखो Garfa D N M high school, तो ये ही हाई स्कूल जो आपको लिखा रहेगा ऊपर, वही आपको हाई स्कूल का नेम इधर लिखना होगा। देखो Garfa D N M high school, ठीक है, लिखा है। उसके बाद सिग्नेचर करना होगा कैंडिडेट, तो ऐसे आप लोग सिग्नेचर नहीं करोगे, पूरा आप लिखना होगा। जैसे कि मेरा हो गया उत्तम सरकार, तो मैं पूरा ऐसे उत्तम लिखूंगा, देन सरकार, ठीक है, ऐसे आपको पूरा लिखना होगा सिग्नेचर, ऐसे आपका सिग्नेचर होता है, ठीक है। उसके बाद नीचे आ जाओ, ये आपका इन्विजिलेटर का सिग्ना हो, सिग्नेचर होगा, जो टीचर आपका इन्विजिलेटर होगा उसका सिग्नेचर होगा इधर, ठीक है। अभी आते हैं कि आपको कैसे ये जो कैटेगरी वन, कैटेगरी टू और कैटेगरी थ्री, ये तीनों को फिलअप करना होगा, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं क्या करके। तो फर्स्ट ऑफ ऑल कैटेगरी वन में क्या बताया गया है, कैटेगरी वन में आपका नेगेटिव मार्क होगा 0.25, ओके। कैटेगरी टू में 0.50 यानी हाफ, और कैटेगरी थ्री में कोई नेगेटिव मार्क नहीं है। तो कैटेगरी में कोई नेगेटिव मार्क नहीं है, दैट्स वाई 10 और 10 आपका 20 जो क्वेश्चन रहेगा ये आपको फुल अटेंड करना होगा, फुल अटेंड करना होगा, इसको छोड़ना नहीं है। जैसे कि ये कैटेगरी थ्री हो गया, ये आपको फुल अटेंड करना, क्योंकि इसमें कोई नेगेटिव मार्क नहीं है, ठीक है। और अभी आते हैं कैटेगरी टू, तो कैटेगरी टू में अगर आप एक गलत कर दे तो 0.50 माइनस हो जाएगा, ये ध्यान में रखना, ठीक है। और अगर सही करते हो तो दो मार्क्स मिल जाएगा, तो ये भी बेनिफिट है। तो क्या करोगे, जो 100% एश्योर्ड होगे कि नहीं 51 का जो ए बी सी डी में ए सही होगा तो ही मैं इसका लिखूंगा, अदरवाइज मैं छोड़ दूंगा। आगे वाले क्या कर रहा है उसको मुझे ध्यान में नहीं देना है, यही ध्यान देना है कि अगर मैं इस क्वेश्चन का आंसर जानता हूं तो ही मैं अटेंड करूंगा, अदरवाइज मैं छोड़ दूंगा, ओके। और अगर मैं किसी का क्वेश्चन नहीं आता, किसी का, यानी कैटेगरी टू के अंदर जो भी क्वेश्चन आ रहा है सबका मुझे नहीं पता, तो सभी आप लोग छोड़ दोगे, सीरियसली छोड़ दोगे, क्योंकि इसमें आपका नेगेटिव मार्क्स बहुत ज़्यादा है। क्योंकि अगर एक अगर आप गलत कर दे तो आपका दो भी जाएगा एंड फाइव जीरो में टू पॉइंट फाइव जीरो जाएगा माइनस, ध्यान रखना ये चीज़, ठीक है।
सेम कैटेगरी वन में इसमें थोड़ा सा रिस्क कम है क्योंकि इसमें आपका ज़ीरो पॉइंट टू फाइव जाएगा, यानी हाफ के हाफ जाएगा, ठीक है। यानी अगर चार गलत करते हो तो एक नंबर आपका कट जाएगा, इधर आपका दो गलत करते हो तो आपका एक नंबर कट जाएगा, ठीक है। तो वही सेम चीज़ इधर भी आप लोगों को जिस क्वेश्चन में लगे कि नहीं मेरा हो ही जाएगा, ये एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर है, तो ही आप लोग अटेंड करो। अदरवाइज अगर आप लोग एट्टी परसेंट या सेवेंटी परसेंट हो सकता है ये सही आंसर, तो अटेंड करो। फिफ्टी परसेंट से नीचे अगर आप लोग एश्योर्ड हो तो अटेंड मत करो कैटेगरी वन को, चाहे आपके सामने वाला ब्रेंच में जो बैठा है वो सभी में गोल गोल कर दिया है, उसको आपको जस्ट अवॉइड करना है। आपको जो पता है क्वेश्चन का आंसर वही क्वेश्चन आपको अटेंड करना है। और कैटेगरी थ्री में एक और चीज़ है कि एक भी क्वेश्चन सही हो सकता है, दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, चार भी हो सकता है। तो आप लोग हमेशा ट्राई कीजिए कि एक बबल्स को आप लोग पूरा फिलअप कीजिए। अगर आपको हंड्रेड परसेंट पता नहीं है कि सिक्सटी सिक्स सिक्स का ए और डी सही है, तो अगर आपको ये पता नहीं है तो आप लोग एक में जस्ट फिलअप करो, यानी एक ही सिलेक्ट करो, बाकी आप लोग छोड़ दो, ताकि आप लोगों को एक अच्छा खासा नंबर मिल जाएगा इधर से, ठीक है। और अगर आप लोग अगर हंड्रेड परसेंट श्योर हो कि नहीं ए और डी होगा आंसर कैटेगरी थ्री में, तो आप लोग करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो ये मैं जस्ट आपको बोलना चाहूँगा, दोनों ही आपको सेम चीज़ करना है आपका केमिस्ट्री में। तो केमिस्ट्री में दिखा देता हूँ, देखो बुकलेट नंबर ये मिल गया है मेरा, ओके। उसके बाद अभी इस लाइन में आपका केमिस्ट्री रहेगा, इस लाइन में फिजिक्स रहेगा। रोल नंबर लिख दिए, बुकलेट सीरीज भी लिख दिया, ठीक है। और ये मैंने मैंने पूरा मेरा सिग्नेचर, मेरा स्कूल का नेम, ये सब कुछ लिख दिया। ऐसे एकदम बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है, एकदम साफ सुथरा होना चाहिए। इसमें देखो कैटेगरी थ्री में पूरा आपको अटेंड करना है क्योंकि इसमें नेगेटिव मार्क नहीं है। कैटेगरी टू में जो भी आपको आता है तो ही आप लोग करो, अदरवाइज आप लोग छोड़ दो। और कैटेगरी वन में आप लोगों को जो आता है एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट जो श्योर हो मिनिमम, तो ही आप लोग अटेंड करो, अदरवाइज छोड़ दो, ठीक है। यही आपको चीज़ बताना चाह रहा था, ठीक है। तो ओवरऑल आपको ऐसे पूरा फिलअप करना है, मैंने पूरा बता दिया क्या क्या चीज़ों का वो ध्यान देना है। जब आप लोग एग्जाम हॉल में एग्जाम देके घर आ जाओगे ना, तब मिलाओगे ना, तब आप लोग समझ पाओगे नेगेटिव का क्या एक्चुअल में काम है, ठीक है। इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ कि सामने वाला क्या कर रहा है उसको ध्यान मत दो, जो तुमको आता है क्वेश्चन का आंसर वही अटेंड करो, ओके। तो I hope आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा, अगर अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।